अस्सलाम वालेकुम dear student, I hope you will be fine. और आज हम fsc के एक नए चैप्टर में एंटर हो रहे हैं जो है chemicalcoordination. तो इसी चैप्टर में और इसी टॉपिक में आज हम जो आज हमारा टॉपिक है chemicalcoordination, जो इसमें हम बैकग्राउंड्स ऑफ chemicalcoordination यानी introduction to chemicalcoordination और इसके साथ साथ हम uh, जो hormones हैं उसके बारे में आपको uh, आगाही देंगे कि hormones है क्या। तो जो chemicalcoordination है, मतलब जो ह्यूमन बॉडी में कोऑर्डिनेशन होता है वो थ्रू केमिकल के ज़रिए होता है। आ, मतलब हमारे साथ special gland है, एक सॉरी special organ होते हैं। क्या होते हैं? special organs होते हैं जो ये कोऑर्डिनेशन करता है वो तो हमारे साथ मतलब special organ होते हैं। तो वो, और वो special organ हमें हम हम उसको gland कहते हैं। क्या कहते हैं? gland. वो special organ क्या कहलाते हैं? gland. अब ये gland जो होते हैं ये हमारे साथ सीक्रेशन करता है, ये gland हमारे साथ सीक्रेशन करते हैं। किस चीज़ की सीक्रेशन करते हैं? एक chemical कंपाउंड, एक chemical कंपाउंड मतलब chemicalcoordination है जो मतलब ह्यूमन बॉडी में जो कोऑर्डिनेशन है या एनिमल्स बॉडी में जो कोऑर्डिनेशन है वो special organ के ज़रिए होते हैं और वो special organ gland कहलाते हैं। अब ये gland जो सीक्रेशन करते हैं वो हमारे साथ chemical कंपाउंड के करते हैं और वो chemical कंपाउंड हमारे साथ क्या कहलाते हैं? हार्मोन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? हार्मोन कहलाते हैं। अब ये हार्मोन जो है हमारे साथ ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड हुआ है जिसका मतलब है एक्साइटिंग। हार्मोन हार्मोन जो है ये हमारे साथ एक chemical कंपाउंड है जो ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड हुआ है एक्साइटिंग के। तो मतलब chemicalcoordination special organ gland होते हैं, वो सीक्रेशन करते हैं और वो जो सीक्रेशन करते हैं वो हमारे साथ chemical कंपाउंड कहलाते हैं जो हार्मोन होते हैं। अब हार्मोन को हम इसी lecture में कवर करते हैं कि हार्मोन क्या होते हैं, उसका नेचर क्या होता है। तो आपने ये याद रखना है जो special organ होते हैं वो gland कहलाते हैं, वो सीक्रेशन करते हैं chemical कंपाउंड हार्मोन के, तो उसको हम chemicalcoordination कहते हैं। और एनिमल्स में, ह्यूमंस बॉडी में, इन ह्यूमन और एनिमल्स, एनिमल्स में इसको क्या कहते हैं? chemicalcoordination को Endocrinesystem कहते हैं। इसको दूसरा नाम क्या कहते हैं? chemicalcoordination को Endocrinesystem कहते हैं।
ठीक हो गया। इसको दूसरा नाम क्या कहते हैं? Endocrinesystem कहते हैं। ये हार्मोन जो होते हैं ये हमारे साथ ट्रिगर ऑफ या ट्रिगर ऑन कोई फंक्शन करता है, किसी फंक्शन किसी एक्टिविटी के ट्रिगर ऑफ और ऑन करता है। अच्छा, ये हार्मोन जब रिलीज होते हैं तो डिफरेंट एक्टिविटी को ट्रिगर ऑफ या ऑन करते हैं। इस हार्मोन को मतलब डिस्कस करने से पहले जो Endocrinesystem है ये हमारे साथ दो तरह का होता है। किस तरह, कितने टाइप्स के होता है? टू टाइप्स के साथ हमारे साथ Endocrinesystem होता है। एक होता है हमारे साथ exocrinegland और दूसरा हमारे साथ होता है endocrine gland. ठीक है जी। ये जो endocrine gland है ये अपनी सीक्रीशन थ्रू blood के जरिए करता है, मतलब थ्रू blood ये सीक्रीशन करता है, मतलब ये अपनी सीक्रीशन blood के जरिए करता है। मिसाल के तौर पर हमारे साथ है इंसुलिन। इंसुलिन जो है ये एवरी सेल तक अपनी जो ट्रांसपोर्टेशन है वो blood के ज़रिए करता है। और हमारे साथ जो exocrinegland है, exocrinegland हमारे साथ सीक्रीशन थ्रू डक्ट के ज़रिए करता है, किसी ख़ास डक्ट के ज़रिए करता है, ये blood के ज़रिए नहीं करता, ये हमारे साथ थ्रू डक्ट के ज़रिए करता है। और मिसाल के तौर पर अगर इसका एग्जांपल हम लें तो वो sweatgland, मतलब जो पसीने के ग्लैंड्स होते हैं वो किसी ख़ास डक्ट के ज़रिए होते हैं। ये हमारे साथ blood के ज़रिए करता है endocrine gland. इसी तरह से ये इसका छोटा एग्जांपल, मिसाल के तौर पर ये कैपिलरीज है और इसमें ये जो डॉट डॉट नज़र आपको आ रहे हैं, ये छोटे छोटे, ये हमारे साथ आ, मतलब ये endocrine gland के इंसुलिन है, endocrine gland. और ये जो exocrinegland है ये अपनी सिक्रीशन किसी ख़ास डक्ट के ज़रिए करते हैं। इसी तरह से ये gland है और इसके ज़रिए से अपनी सिक्रीशन करता है। तो यहाँ तक तो आपको इसका थोड़ा बहुत बैकग्राउंड समझ आ गया होगा। जो chemicalcoordination है ये हमारे साथ एक special organ के ज़रिए, मतलब special organ होते हैं जिसको हम gland कहते हैं, वो सीक्रीशन करता है और वो सीक्रीशन हमारे साथ केमिकल, एक केमिकल कंपाउंड होता है जिसको हम हार्मोन कहते हैं। ये हार्मोन जो होते हैं हमारे साथ मतलब एक्टिविटी को ट्रिगर ऑफ और ऑन करता है। और फिर हमने कहा कि स्पेशल कोऑर्डिनेट, coordination जो है इसको अगर हम ह्यूमन बॉडी में या एनिमल्स में देख लें तो इसको हम Endocrinesystem कहते हैं। फिर हमने कहा कि Endocrinesystem हमारे साथ दो तरह का होता है, एक exocrinegland और एक endocrine gland. एक, एक endocrine gland जो है ये अपनी सीक्रेशन थ्रू blood के ज़रिए करता है, मतलब ये अपनी सीक्रेशन किसी डक्ट में नहीं, बगैर किसी डक्ट के करता है और वो होता है blood के ज़रिए। जो blood के ज़रिए करते हैं, मिसाल हमने इसका दिया कि ये इंसुलिन की, इंसुलिन जो है ये अपनी इंसुलिन की जो सिक्रीशन होती है वो थ्रू blood के जरिए होता है। और exocrinegland ये हमारे साथ मतलब किसी डक्ट के जरिए करता है और हमने इसका एग्जांपल sweatgland दिया। अब हम आ रहे हैं जो हमारा टॉपिक है बेसिक में hormones. Hormones, हार्मोन है क्या? अभी हमने कहा जो hormones हैं हमारे साथ, अगर हम इसकी डिफिनेशन पे जाए, hormones are chemical messenger synthesized by synthesized by the endocrine gland. Hormone जो है ये हमारे साथ एक chemical कंपाउंड है या chemical messenger है जो endocrine gland इसको सिंथेसाइज्ड करता है और फिर ये जो टारगेटेड साइट है वहाँ पर अपनी सिक्रीशन, अपनी एक्टिविटी जो है वो शो करता है। तो हार्मोन जो है हमारे साथ ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड हुआ है। कौन से वर्ड से? ग्रीक वर्ड से, जिसका आ, मतलब है एक्साइटिंग। ठीक हो गया, ये hormones की डिफिनीशन है। फिर हार्मोन जो है हमारे साथ chemical कंपोजिशन जो है hormones का वो कुछ इस तरह है। chemical कंपोजिशन, इसकी जो chemical कंपोजिशन है वो मुख्तलिफ तरीके से, मतलब जो hormones हैं वो हमारे साथ डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे साथ हार्मोन है प्रोटीन, वो हार्मोन जो प्रोटीन से बने होते हैं, ये हमारे साथ कौन सीक्रेट करते हैं प्रोटीन हार्मोन? ये हमारे साथ पिट्यूटरी gland, पिट्यूटरी gland के हार्मोन, इसी तरह पैराथायराइड gland, ये सारे gland हम इंशाल्लाह आगे पढ़ाएंगे आपको। पैराथायराइड gland, इसी तरह हमारे साथ पेनक्रियाटिक हार्मोन, जो पेनक्रियाज रिलीज करते हैं, और इसके साथ जो प्लेसेंटा होता है। ये हमारे साथ प्रोटीन के hormones होते हैं। फिर हमारे साथ कुछ डिराइवेटिव्स होती है या पॉलीपेप्टाइड, पॉली, पॉलीपेप्टाइड्स हार्मोन होते हैं, मतलब जो छोटे टाइप्स के होते हैं। इनमें हमारे साथ आता है नेफ्रेन, एपिनेफ्रिन, जो मतलब किडनी के ऊपर होते हैं, किडनी रिलीज करते हैं, एड्रिनल कॉर्टेक्स। तो ये हमारे साथ फुली। और फिर हमारे साथ हैं थर्ड नंबर पर स्मॉल अमाउंट में स्टीरॉयड हार्मोन। स्टीरॉयड हार्मोन जो होते हैं ये हमारे साथ जो एंड्रोजन हार्मोन होते हैं, इसमें एंड्रोजन जो रिलीज करते हैं, मतलब इसमें आते हैं टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। ये हमारे असल में सेक्स हार्मोन है जो स्टीरॉयड हार्मोन रिलीज करते हैं, स्टीरॉयड जो स्टीरॉयड से बने होते हैं। तो ये हमारे साथ केमिकल कंपोजिशन है प्रोटीन का, जो केमिकल कंपोजिशन है सारी hormones का, जो मतलब डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, प्रोटीन के भी होते हैं, पॉलीपेप्टाइड्स hormones, पॉलीपेप्टाइड प्रोटीन, और इसी तरह हमारे साथ स्टीरॉयड हार्मोन है। तो ये हमारे साथ hormones, hormones are chemical messenger synthesized by the endocrine gland. और तो ये हमारे साथ hormones, फिर hypothalamus जो है the part of the brain है, फोर ब्रेन का एक पार्ट है, ये भी हमारे साथ इस एंडोक्राइनोलॉजी में मतलब हार्मोन सिक्रीशन में है। अब मतलब हमारे साथ है hypothalamus. hypothalamus जो है ये हमारे साथ, अगर आप ब्रेन में आपने पढ़ा हो तो ये हमारे साथ लिम्बिक एक्टिविटी जो होती है उसको कंट्रोल करता है। इसमें होते हैं हमारे साथ न्यूरो सीक्रेटिंग सेल होते हैं, neuro secreting, nerve secreting cells होते हैं इसमें, मतलब एक किस्म के नर्व्स एंडिंग होते हैं इसमें, नर्व्स एंडिंग होते हैं इस hypothalamus में, नर्व एंडिंग। और इसमें स्टोर होते हैं some amount of hormones, store some amount of hormone, मतलब इनमें कुछ मिकदार में हार्मोन भी स्टोर होते हैं। मिसाल के तौर पर इसमें आते हैं वेसोप्रेसिन, and oxytocin. ये जो हार्मोन है दो, ये इस नर्व्स एंडिंग होते हैं, इसके, इसकी नर्व्स एंडिंग में स्टोर होते हैं। इसी तरह से ये हमारे साथ एक इसी तरह इसकी जो नर्व्स एंडिंग है यहाँ पर, ये एक hypothalamus की जो नर्व्स एंडिंग है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये सेक्शन जो है यहाँ पर ये नर्व्स एंडिंग जो होते हैं वो यहाँ पर स्टोर होते हैं। ये वेसोप्रेसिन और साथ साथ इसका जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है, ये ऑक्सीटोसिन जो है ये रिलीज करता है, ट्रॉपिक हार्मोन रिलीज करता है, release tropic hormone, release tropic hormone. Tropic hormone का क्या मतलब है? मतलब जो hypothalamus से hormones रिलीज होते हैं या वो स्टिमुलेट होकर रिलीज होते हैं तो वो हमारे साथ जो पिट्यूटरी gland कर, होता है वहाँ उस जगह को टारगेट करता है पिट्यूटरी gland. पिट्यूटरी gland हमारे साथ जो आ, मास्टर gland कहलाता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम आ, मास्टर gland जो पिट्यूटरी gland है वो उसको स्टार्ट करेंगे। लेकिन जो hypothalamus है ये हमारे साथ मास्टर gland या पिट्यूटरी gland है उसको टारगेट करता है और फिर वहाँ से उसकी एक्टिविटी और सीक्रेशन होते हैं डिफरेंट हार्मोन की शुरू होते हैं। मिसाल के तौर पर गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है, गोनेडो सॉरी गोनेडोट्रोपिन हार्मोन hypothalamus है हमारे साथ और वो इस गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है उसको रिलीज़ करता है। तो ये गोनेडोट्रोपिन हार्मोन जो है ये हमारे साथ पिट्यूटरी gland पर आएंगे। कहाँ पर? पिट्यूटरी gland पर आएंगे। जब पिट्यूटरी gland पर आएंगे तो यहाँ पर इसकी सिक्रीशन हो गया और इससे बन जाएंगे gonads releasing hormone, gonads releasing hormone. इसी तरह हमारे साथ है ट्राइप्सिन। ट्राइप्सिन हमारे साथ एक हार्मोन है जो hypothalamus सीक्रेट करता है और ये हमारे साथ पिट्यूटरी gland पर आएगा। पिट्यूटरी gland से हमारे साथ यहाँ पर क्या बन जाएगा फिर जब ये सीक्रेट करता है थायराइड रिलीजिंग हार्मोन। जब थायराइड रिलीजिंग हार्मोन इनसे बन जाएगा, सीक्रेट करेगा, तो ये हमारे साथ पिट्यूटरी gland जो है वहाँ पर उस, उसको स्टिमुलेट करेगा। पिट्यूटरी gland जो है ये हमारे साथ टीआरएच के शक्ल में सीक्रेट करेगा और ये हमारे साथ जो थायराइड gland है, वहाँ उसको स्टिमुलेट करेगा और फिर ये हमारे साथ T three and T four जो होते हैं हार्मोन इसको सीक्रेट करेंगे और फिर डिफरेंट एक्टिविटी शो करता है। तो मतलब hypothalamus जो है ये हमारे साथ एक नर्व सीक्रेटिंग सेल है, नर्व सीक्रेटिंग एंडिंग है इसमें जो स्टोर करता है सम अमाउंट्स ऑफ हार्मोन इसमें स्टोर होते हैं। मिसाल के तौर पर वैसोप्रेसिन एंड ऑक्सीटोसिन एक रिसर्च है यानी एक हाइपोथेसिस है और उसमें ये आ, कहा जा रहा है कि ये जो है बाज़ औक़ात मतलब बग़ैर किसी स्टिमुलेशन के रिलीज़ होते हैं, स्टिमुलेट होते हैं। ये दोनों वैसोप्रेसिन एंड ऑक्सीटोसिन जो है इसकी किसी स्टिमुलेशन की ज़रूरत नहीं होती है। तो और ये जो है रिलीज़ करता है ट्रॉपिक हार्मोन। ट्रॉपिक हार्मोन जो है हमारे साथ मतलब ख़ुद अपनी एक्टिविटी डायरेक्ट शो नहीं करता है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड को टारगेट करता है और फिर वहाँ से अपनी एक्टिविटी होती है जिस हार्मोन की वो अपनी एक्टिविटी फिर शो करता है। तो आज के लेक्चर में हमने chemical coordination का introduction, फिर हमने endocrine system, endocrine system और अब टू टाइप्स, और फिर हम hormones, hormones है क्या, hormones हमारे साथ एक chemical messenger है जो endocrine gland सिंथेसाइज करता है और फिर अपनी डिफरेंट टारगेट साइट्स पर अपनी एक्टिविटी शो करता है। और फिर हमने कहा कि जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपोजिशन के होते हैं, कुछ प्रोटीन से बने होते हैं, कुछ स्टीराइड से होते हैं, कुछ डिराइवेटिव्स ऑफ अमाइनो एसिड और प्रोटीन से होते हैं, कुछ हमारे साथ स्टीराइड हार्मोन होते हैं। फिर हमने कहा कि जो hypothalamus है ये हमारे साथ Endocrinesystem में क्या रोल अदा करता है। तो Endocrinesystem में ये जो है हमारे साथ हमने कहा था कि जो hypothalamus है इसमें नर्व्स एंडिंग होते हैं, मतलब और इस नर्व्स एंडिंग में जो स्मॉल अमाउंट hormones होते हैं उसको स्टोर करते हैं, और उसकी एग्जांपल हमने वैसोप्रेसिन और इसके साथ जो ऑक्सीटोसिन है ये दिया। फिर हमने कहा कि जो ये hypothalamus है ये हमारे साथ एक रिलीजिंग ट्रॉपिंग हार्मोन की तरह का रिलीजिंग ट्रॉपिंग हार्मोन होता है। किस तरह रिलीज का रिलीज करता है ट्रॉपिंग हार्मोन? ट्रॉपिक हार्मोन इसी तरह रिलीज करते हैं कि ये जो गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन है ये hypothalamus से, मतलब hypothalamus जो होता है ये गोनेडोट्रोपिन हार्मोन को स्टिमुलेट करता है और फिर हमारे साथ पिट्यूटरी ग्लैंड पे आकर यहाँ से यहाँ पर इसे क्या बन जाते हैं, गोनेड्स रिलीजिंग हार्मोन। और फिर हमने कहा ट्राइपोसिन है जो hypothalamus स्टिमुलेट करता है और फिर hypothalamus स्टिमुलेट होकर पिट्यूटरी ग्लैंड पर आते हैं। तो पिट्यूटरी ग्लैंड पर थायराइड रिलीजिंग हार्मोन जो होते हैं ये हमारे साथ थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है और फिर वहाँ से टी थ्री और टी फोर डिफरेंट टाइप्स के आप हार्मोन बन जाते हैं। तो आज का लेक्चर यही था। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम नए टॉपिक जो है हमारे साथ Endocrinesystem में वो हमारे साथ होगा anterior pituitary gland, the most interesting topic.